यहाँ देख सकते हैं दोस्तों सेकेंडरी सेंटअप एग्जामिनेशन 2022 माध्यमिक उत्प्रेषण परीक्षा 2022 मैथमेटिक्स, यानी कि class tenth sent up exam 2022 का दोस्तों ओरिजिनल question paper है। इसी से आपको छाप देना है सीधा जाके एग्जाम में, ठीक ना। मैं आपको आंसर बताऊंगा दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। चलिए दोस्तों हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ध्यान से दोस्तों पूरा वीडियो को देखिएगा, छाप देना है जाके एग्जाम में, ठीक ना। देख सकते हैं दोस्तों पहला क्वेश्चन है, कह रहा है एक बटे दो है एक, एक बटे दो है एक, क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर सी हो जाएगा, ओ परिमेय संख्या। हम सिर्फ आपको आंसर बता रहे हैं ताकि आपको एग्जाम में जाके छाप देना है, ठीक ना। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। दूसरा सवाल है दोस्तों, यदि अल्फा तथा बीटा बहुपद पी एक्स बराबर x square plus two x plus three के शून्यक हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान होगा। तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा थ्री, क्योंकि दोस्तों अल्फा इंटू बीटा का सूत्र होता है सी बाय ए, ठीक ना। सी बाय ए, सी के जगह क्या है तीन, अब बटे ए, ए के जगह क्या है दोस्तों वन, तो तीन बटे वन तो क्या हो जाएगा तीन ही होगा। चलिए दोस्तों पूरा सोल्यूशन हम यहाँ नहीं बता सकते, अगर पूरा सोल्यूशन चाहिए तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम कॉपी पे आपको पूरा सोल्यूशन बता देंगे। चलिए दोस्तों तीन नंबर का क्वेश्चन है कि बहुपद four x square plus five root two x minus three के शून्यक कौन से हैं? तो इसका आंसर दोस्तों आपको थ्री का सी हो जाएगा, माइनस थ्री रूट टू बटे टू कोमा रूट टू बटे फोर, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। दोस्तों telegram channel को ज्वाइनिंग कर लीजिएगा, हम आपको पीडीएफ भेज देंगे, ठीक। चलिए दोस्तों चौथा क्वेश्चन है, यदि दो संख्याओं का गुणनफल पंद्रह हज़ार आठ सौ सत्तर है एवं उनका मोसो तेईस है तो उनका लोसो होगा। तो दोस्तों लोसो कैसे निकालना है, ये जो दिया है पंद्रह हज़ार आठ सौ सत्तर में आपको तेईस से भाग दे देना है, ठीक। पंद्रह हज़ार आठ सौ सत्तर में तेईस से भाग दे देना है। तेईस से भाग देने के बाद दोस्तों आपका आंसर ए आ जाएगा छः सौ नब्बे, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। पाँच नंबर का, पाँच नंबर का है दोस्तों कि यदि ए बराबर दो पर पावर दो गुना तीन पर पावर तीन गुना पाँच पर पावर चार और बी बराबर दो पर पावर तीन गुना तीन पर पावर दो गुना पाँच, तब मोसो ए बी होगा। दोस्तों मोसो जो कॉमन मिलता है वही मोसो होता है, इसमें हमें कॉमन देखना है क्या मिल रहा है, उस सबको निकालने के बाद दोस्तों पाँच का आंसर आपको बी हो जाएगा एक सौ अस्सी, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देखते हैं। पूरा सोल्यूशन अगर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा दोस्तों। छः नंबर का है कि निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है, इसका आंसर सी हो जाएगा वन बटे एक्स माइनस वन, क्योंकि बहुपद वो नहीं होता है जो कि बटे में रहे। एक्स और वो एक्स से लेके जाए तो कोई भी चर पद अगर बटे में या रूट में मिल जाए तो वो बहुपद नहीं होगा, ठीक। चलिए दोस्तों सात नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। सात नंबर का क्वेश्चन है कि समीकरण निकायों x plus two y minus आठ बराबर जीरो तथा two x plus four y बराबर सोलह का है। तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा अनंत हल। जब इसको हल करेंगे तो अनंत हल निकलेगा दोस्तों, ठीक। चलिए दोस्तों आठ नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। आठ नंबर का क्वेश्चन है कि यदि किसी द्विघात बहुपद के शून्यकों का योगफल चार एवं गुणनफल एक है तो वह द्विघात बहुपद है। तो द्विघात बहुपद इसका बी निकल जाएगा x square minus four x plus one, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं हम। नौ नंबर का सवाल है दोस्तों कि यदि समीकरण निकायों four x plus k y plus आठ बराबर जीरो एवं two x plus two y plus two बराबर जीरो का एक अद्वितीय हल हो तो, इसका आंसर दोस्तों आपको बी निकल जाएगा, के बराबर नॉट जीरो, ठीक ना। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको सौ ऑब्जेक्टिव करवाएंगे, सौ ऑब्जेक्टिव का आंसर बताएंगे, जो कि आपको एग्जाम में पचास गो का ही जवाब देना है, ठीक। पूरा फुल में फुल हम बताएंगे दोस्तों, वीडियो को पूरा देखते रहिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों दस नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। दस का निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको डी हो जाएगा, two x square minus five x बराबर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। इसको हल कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं ग्यारह नंबर का। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, यदि समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह का आंसर सी हो जाएगा, यानी कि सी बराबर ए होगा, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं बारह नंबर का, एकदम ध्यान से देखना है दोस्तों। बारह का क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण x square minus six x plus two बराबर जीरो के मूलों का योग है, मूलों का योग यानी कि अल्फा प्लस बीटा पूछ रहा है दोस्तों। इसका सूत्र होता है माइनस बी बाय ए, तो माइनस बी के जगह हम माइनस छः है तो माइनस माइनस प्लस छः, ए ए के जगह वन है तो वन नहीं लिखेंगे, यानी कि छः इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा दोस्तों, बारह का सी आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। तेरह नंबर का क्वेश्चन है कि एक्स बराबर सिक्स का आलेख कैसी सरल रेखा होगी, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा, वाई अक्ष के समांतर। कैसे दोस्तों, ऐसे होता है ग्राफ, ये होता है एक्स अक्ष, ये होता है वाई अक्ष। एक्स के जगह हम छो देंगे, जब इसको ऐसे मिलाएंगे तो क्या वाई के समांतर आया ई, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं चौदह नंबर का। चौदह नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा नियामक एक्स अक्ष पर का एक बिंदु है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा दो कॉमा जीरो, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं पंद्रह नंबर का। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है कि यदि किसी एपी का प्रथम पद ए एवं सार्वंतर डी हो तो उस एपी का एनवा पद होगा, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा, यानी कि सूत्र ही पूछ रहा है कि a plus n minus one into d सूत्र होता है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों सोलह नंबर का।
सोलह नंबर क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी दस कोमा सात कोमा चार कोमा डॉट डॉट का तीसवां पद है। तो दोस्तों तीसवां पद इसका निकालने के बाद बी आंसर आ जाता है माइनस सतहत्तर, ठीक ना। हम यहाँ हल नहीं कर पाएंगे दोस्तों, अगर इसका सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी सात कोमा तेरह कोमा उन्नीस कोमा डॉट डॉट दो सौ पाँच में पदों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा चौंतीस, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। अठारह नंबर क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी तीन कोमा पाँच कोमा सात कोमा नौ कोमा ग्यारह कोमा डॉट डॉट का एनवा पद होगा। तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा टू एन प्लस वन, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, बिंदु चार कोमा माइनस तीन की मूल बिंदु से दूरी है। दोस्तों अगर मूल बिंदु से दूरी की बात करें तो आपको क्या करना है, जो बिंदु दिया है उसका स्क्वायर कर देना है, दोनों का प्लस कर देना है दोस्तों, ठीक ना। माइनस है, यहाँ देखिए चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, प्लस माइनस तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, रूट चढ़ा देना है दोस्तों। क्या करना है, रूट चढ़ा देना है। तो सोलह नौ क्या निकलेगा, पच्चीस, और रूट वर्गमूल से बाहर निकलेगा तो पाँच निकल जाएगा, यानी कि आंसर क्या निकल गया दोस्तों इसका, दोस्तों बी निकल जाएगा, बी, ठीक ना। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। बीस नंबर का, जो भी आसानी से हल होता है हम बता देते हैं दोस्तों, जो थोड़ा बड़ा होता है उसको हम बाद में हल करेंगे दोस्तों। कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा अगर सोल्यूशन चाहिए तो। बीस, बीस नंबर का है दोस्तों, साइन स्क्वायर पैंसठ डिग्री प्लस साइन स्क्वायर पच्चीस डिग्री का मान होगा। दोस्तों सिंपल सा समझ लीजिए, दोनों का योग अगर नब्बे पुर जाए, दोनों का योग तो उसका मान वन हो जाता है, ठीक ना, यानी कि ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है कि बिंदुओं तीन कोमा जीरो एवं माइनस पाँच कोमा चार को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के नियामक है। तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा माइनस एक कोमा दो, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। बाईस नंबर का सवाल है दोस्तों कि बिंदु माइनस तीन कोमा पाँच का भुज है। तो दोस्तों ये होता है एक्स, ये होता है वाई। तो एक्स वाला जो होता है भुज होता है, याद रखिएगा, ठीक। और वाई वाला जो होता है कोटि होता है, ठीक। तो यहाँ हमसे क्या पूछ रहा है, भुज, भुज यानी कि माइनस तीन हो जाएगा भुज दोस्तों, ठीक। माइनस तीन कहाँ पे है दोस्तों, बी में, बी आंसर सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं तेईस नंबर का। तेईस नंबर का सवाल है, द्वितीय चतुर्थांश में बिंदु के नियामक होंगे। द्वितीय चतुर्थांश दोस्तों ग्राफ ऐसे होता है, पहला होता है प्लस प्लस प्रथम, द्वितीय होता है माइनस प्लस, ठीक, तृतीय होता है माइनस माइनस, चतुर्थ होता है प्लस माइनस, याद रखिएगा दोस्तों। तो यहाँ हमें पूछ रहा है कि द्वितीय चतुर्थांश में कौन है, तो द्वितीय चतुर्थांश में क्या होता है माइनस प्लस। अब देखना है दोस्तों माइनस प्लस कहाँ है, तो बी में है। देखिए माइनस यहाँ प्लस यहाँ, चिन्ह देखना है दोस्तों, अंक नहीं देखना है, अंक से कोई मतलब नहीं है, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं चौबीस नंबर का।
चौबीस नंबर का सवाल है दोस्तों, किसी त्रिभुज के शीर्षों के नियामक माइनस तीन कोमा जीरो, पाँच कोमा माइनस दो और माइनस आठ कोमा पाँच हो तो उसके केंद्रक के नियामक होंगे। केंद्रक के नियामक दोस्तों इसका आंसर बी हो जाएगा। करना क्या है दोस्तों, इसका सूत्र होता है X one plus X two plus X three बटे थ्री, फिर उसी प्रकार कोमा दे के Y one plus Y two plus Y three करके बटे थ्री कर देना है, हल कर लेना है दोस्तों। अगर पूरा सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, telegram channel को ज्वाइनिंग कर लीजिएगा। पच्चीस का क्वेश्चन है दोस्तों, त्रिभुज एबीसी का एक समकोण त्रिभुज है जिसमें एंगल सी बराबर नब्बे डिग्री है तो कोस ए प्लस बी का मान है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा जीरो। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है कि 28 सीएम व्यास वाले वृत्त की परिधि क्या होगी, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा अट्ठासी सीएम। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों सत्ताईस नंबर का। वीडियो को देखते रहिएगा क्योंकि हम पूरा सौ में सौ ऑब्जेक्टिव बताएंगे आपको, ठीक ना, और जाके छाप देना है, ओरिजिनल question paper है दोस्तों। सत्ताईस का है, वृत्त की सबसे लंबी जीवा कहलाती है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा व्यास, यानी कि वृत्त जो होता है सबसे लंबा व्यास होता है, ठीक ना, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं अट्ठाईस नंबर का। अट्ठाईस का है tan theta into cot theta का मान, इसका सूत्र होता है वन दोस्तों, याद रखिएगा, बी आंसर सही है। ठीक, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं उनतीस का। उनतीस का क्वेश्चन है टेन पैंतीस डिग्री बटे कोट पचपन डिग्री प्लस कोट अठहत्तर डिग्री बटे टेन बारह डिग्री बराबर है। दोस्तों हम क्या बताएं, दोनों का योग अगर नब्बे पुर जाए तो उसका मान वन होता है, यानी कि इसका मान वन और प्लस इसका मान वन, तो वन वन क्या हो जाएगा दोस्तों टू। टू कहाँ पर है दोस्तों, टू आपका आंसर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए दोस्तों तीस का क्वेश्चन देख लेते हैं अगला। तीस नंबर का क्वेश्चन है कि यदि साइन थीटा बराबर ए बटे बी तब कोस थीटा का मान होगा, तो दोस्तों इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, ए बटे root under B square minus A square. ठीक, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं इकतीस नंबर का। इकतीस नंबर का क्वेश्चन है यदि साइन थीटा बराबर वन बाय टू तो कोट थीटा होगा, तो कोट थीटा का मान निकालने के बाद दोस्तों इसका बी आंसर आ जाएगा रूट थ्री। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है यदि root three tan two theta बराबर तीन तब थीटा का मान होगा, तो दोस्तों इसका आंसर बी आ जाएगा तीस डिग्री हल करने के बाद। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं तैंतीस नंबर का। तैंतीस नंबर का है दोस्तों कि सेक नब्बे डिग्री घटा थीटा बराबर सूत्र होता है कोसेक थीटा, यानी कि बी आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। ठीक, इसमें हम आपको आंसर बता रहे हैं सिर्फ। चलिए चौंतीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि आर त्रिज्या वाले वृत्त में थीटा के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा। तो दोस्तों इसका आंसर आपको चौंतीस का डी हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ सूत्र होता है, याद रखिएगा। ठीक, चलिए दोस्तों पैंतीस नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, दो वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात नौ अनुपात चार है, उनकी परिधियों का अनुपात होगा। इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा तीन अनुपात दो। करना क्या है दोस्तों, अगर क्षेत्रफल दिया है परिधि निकालना है तो सीधा रूट कर देंगे, नौ और रूट नौ और चार का रूट कर देंगे, नौ का तीन निकलेगा, चार का दो निकलेगा। ठीक, परिधि पूछा है, अगर त्रिज्या पूछे दोस्तों तो सेम यही प्रक्रिया करना है। ठीक, लेकिन क्षेत्रफल दिया हुआ रहना चाहिए तब रूट करना है। ठीक, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है कि आर त्रिज्या वाले अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। तो दोस्तों छत्तीस का आंसर आपको ये हो जाएगा थ्री पाई स्क्वायर सूत्र है, याद रखिएगा सूत्र होता है। ठीक, चलिए सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि किसी बेलन के आधार की त्रिज्या दो सी एम है एवं ऊंचाई चौदह सी एम है तो उस बेलन का आयतन होगा। आयतन का सूत्र पे आप निकाल लीजिएगा दोस्तों, इसका आंसर ए निकलेगा, एक सौ छिहत्तर हम निकाल लिए हैं। चलिए दोस्तों अड़तीस का क्वेश्चन देख लेते हैं। अड़तीस का यदि किसी गोले का व्यास चौदह सी एम है तो इसका आयतन होगा। इसका आंसर दोस्तों आपको सी हो जाएगा, तैंतालीस सौ बारह बटे तीन सी एम क्यूब। ठीक, चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, किसी शंकु के आधार की त्रिज्या पाँच सी एम है एवं उसकी ऊंचाई बारह सी एम है तो इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। तो दोस्तों इसका आंसर आपको ए हो जाएगा साठ पाई सी एम स्क्वायर। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों चालीस का। चालीस का है, यदि किसी घन की एक भुजा पाँच सी एम है तो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल होगा। दोस्तों इसका आंसर आपको ए हो जाएगा डेढ़ सौ सी एम स्क्वायर। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, प्रथम बीस विषम संख्याओं का योग। तो दोस्तों इसका आंसर आपको सी हो जाएगा चार सौ। हल कर लीजिएगा दोस्तों, अगर सॉल्यूशन चाहिए तो हम बार बार बोल रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा। चलिए बयालीस का है दोस्तों, दो कॉमा पाँच कॉमा सात कॉमा तीन तीन कॉमा छः कॉमा तीन कॉमा आठ कॉमा छः कॉमा तीन का बहुलक क्या है। बहुलक निकालना हो दोस्तों तो उसमें देखना है कौन संख्या बार बार रिपीटेड किया गया है, जो बार बार संख्या होगा वही बहुलक होता है दोस्तों, यानी कि तीन बार बार लिखा गया है, बी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं तैंतालीस का। तैंतालीस का करा ए और बी का समांतर माध्य, दोनों को क्या करना है, ए प्लस बी कर देना है, दो से भाग दे देना है दोस्तों, यानी कि आपका आंसर बी हो जाएगा ए प्लस बी बटे टू। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं चौवालीस नंबर का। चौवालीस का क्वेश्चन है, किसी बारंबारता सारणी का माध्य और बहुलक क्रम से अट्ठाईस और सोलह है तब माध्यिका होगी। दोस्तों इसका एक सूत्र होता है उस सूत्र पे तोड़ना पड़ता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर सी निकलेगा चौबीस, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। पैंतालीस नंबर का है कि दो कोमा सात कोमा चार कोमा नौ कोमा पाँच कोमा छः कोमा एक का माध्यिका होगा। तो दोस्तों इसका आंसर आपको बी हो जाएगा पाँच। करना क्या है दोस्तों, इसको बढ़ते क्रम में सजा लेना है। जैसे दोस्तों वन होगा तब टू होगा तब फोर होगा फिर फाइव होगा सिक्स होगा सेवन होगा नाइन होगा। बढ़ते क्रम में सजाने के बाद दोस्तों तीन गो इधर से तीन गो इधर से ले लेना है, जो बीच में बचेगा वही माध्यिका या माध्यक होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। छियालीस नंबर का, छियालीस का है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या एक घटना की परिकता नहीं हो सकती। इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा। घटना की परिकता जब भी होता है जीरो से एक के बीच ही होता है दोस्तों। जीरो से ना ही तो कम और ना ही एक से ज़्यादा, जब भी होता है जीरो से एक के बीच ही, लेकिन यहाँ एक से ज़्यादा है तो नहीं होगा। यहाँ पूछ भी रहा था नहीं हो सकती, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों सैंतालीस नंबर का। सैंतालीस का अनिश्चित घटना की परिकता होती है। इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा वन। हम क्या बताए थे कि जब भी घटना की परिकता होता है जीरो से वन, निश्चित घटना है तो वन होगा और निश्चित घटना है तो जीरो होगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों अड़तालीस नंबर का। अड़तालीस का क्वेश्चन है दोस्तों, एक ठोस गोले को जिसकी त्रिज्या नौ सीएम है पिघलाकर एक ठोस बेलन बनाया गया है, जिसकी त्रिज्या नौ सीएम है तो बेलन की ऊंचाई होगी। दोस्तों इसका अड़तालीस का आंसर आपको ए हो जाएगा बारह सीएम, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं उनचास का। उनचास का क्वेश्चन, किसी ऊर्ध्वाधर स्तंभ की ऊंचाई एवं उसकी जमीन पर छाया की लंबाई बराबर हो तो सूर्य का उन्नयन कोण होगा। तो इसका आंसर दोस्तों आपको सी हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों पचास नंबर का क्वेश्चन। पचास नंबर का क्वेश्चन है, यदि ए और बी अभाज्य संख्या है तो ए और बी का मोसो है। इसका आंसर दोस्तों सी हो जाएगा वन, ठीक। दोस्तों अब और पचास बचा है दोस्तों, पूरा देख लीजिए वीडियो को, क्योंकि आपको एग्जाम में जाके छाप देना और पास करना जरूरी है दोस्तों। सेंटअप एग्जाम है, नहीं तो बिहार बोर्ड एग्जाम से बाहर कर दिया जाएगा। चलिए इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों। इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, भाज्य ए और भाजक बी के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस are में शेषफल आर के लिए कौन सा संबंध सही है। इसका आंसर दोस्तों आपको सी हो जाएगा, आर जो है जीरो से बड़ा और बी से छोटा होना चाहिए दोस्तों। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं बावन नंबर का। बावन नंबर का क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण two x square minus six x plus seven बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति होगी। मूलों की प्रकृति दोस्तों आपका सी हो जाएगा अवास्तविक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं तिरपन नंबर का।
तिरपन नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि थ्री थीटा बराबर नब्बे डिग्री तो कोस थीटा का मान होगा। दोस्तों क्या दिया है, थ्री थीटा बराबर नब्बे डिग्री, ठीक। उसके बाद थ्री से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन तीन नौ यानी तीस डिग्री। थीटा का मान कितना निकल गया, तीस डिग्री। अब कोस तीस डिग्री का मान बैठा देना है दोस्तों। कोस तीस डिग्री का मान क्या होता है दोस्तों, सी हो जाएगा रूट थ्री बाय टू, ठीक, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल दोस्तों देख लेते हैं चौवन नंबर का। चौवन का क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि कोस अल्फा प्लस बीटा बराबर जीरो तब साइन अल्फा माइनस बीटा होगा। तो दोस्तों आप चौवन का आंसर आपको डी हो जाएगा, कोस टू बीटा, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों पचपन नंबर का। पचपन नंबर का क्वेश्चन है, समीकरण x plus Y बराबर चौदह और x minus Y बराबर चार के हल हैं। दोस्तों आपको इसको विलोपन विधि द्वारा हल कर लेना है, किसी भी विधि द्वारा। तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी आ जाएगा, x बराबर नौ और y बराबर पाँच, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों छप्पन नंबर का। छप्पन नंबर का क्वेश्चन है कि समरूप त्रिभुज ए बी सी एवं त्रिभुज डी ई एफ में दिया है, ए बी बटे डी ई बराबर बी सी बटे एफ डी, तब तब क्या होगा दोस्तों, छप्पन नंबर का आंसर आपको बी हो जाएगा, एंगल ए बराबर एंगल डी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं संतावन नंबर का। संतावन का है त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर बी सी इस प्रकार से है कि ए डी बराबर दो पॉइंट चार C M comma A E बराबर तीन पॉइंट दो सी एम और ई सी बराबर चार पॉइंट आठ सी एम, तब ए बी होगा। तो दोस्तों आपका संतावन का आंसर आपको बी हो जाएगा छः सी एम, ठीक ना। हल करने के बाद दोस्तों यहाँ थोड़ा बड़ा सोल्यूशन है इसका, यहाँ हल नहीं कर पाएंगे दोस्तों। चलिए अंठावन नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। अंठावन का है, किसी घटना ई के घटित होने की परीक्षा पी ई तो निम्नांकित में कौन सही है। तो इसका आंसर दोस्तों आपको डी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। उनसठ नंबर का सवाल है कि साइन साठ डिग्री इंटू कोस तीस डिग्री प्लस कोस साठ डिग्री इंटू साइन तीस डिग्री का मान होगा। सबका मान रख के दोस्तों आपको हल कर देना है। हल करने के बाद आपका बी आंसर आ जाएगा जीरो, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। साठ नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि बिंदु पी फाइव कोमा सिक्स की एक्स अक्ष से दूरी होगी। तो दोस्तों आपका आंसर इसमें ए हो जाएगा पाँच इकाई। देखिए एक्स अक्ष हम बताए थे, पहला एक्स अक्ष होता है, दूसरा वाई अक्ष होता है। तो दोस्तों एक्स अक्ष से क्या आ गया, पाँच आ गया। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों इकसठ नंबर का। इकसठ का सवाल है दोस्तों, संख्या इतना इतना है। तो दोस्तों इसका आंसर भी हो जाएगा परिमेय, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों बासठ नंबर का।
बासठ नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा भिन्न का दशमलव प्रसार शांत होगा? तो इसका आंसर दोस्तों आपको डी हो जाएगा तीन बटे साठ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं तिरसठ नंबर का। तिरसठ का संख्या एक सौ चौवालीस एवं तीन सौ बहत्तर का मोसो होगा तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा बारह। मोसो निकाल देना है दोस्तों, ठीक। चलिए चौंसठ नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि alpha comma beta comma gamma बहुपद A x cube plus B x square plus C x plus D के शून्यक हो तो alpha into beta plus beta into gamma plus alpha into gamma बराबर। तो दोस्तों इसका सूत्र ही होता है, इसका बी हो जाएगा सूत्र सी बाय ए, ठीक, याद रखिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं पैंसठ नंबर का। पैंसठ नंबर का क्वेश्चन है, यदि बहुपद two x square plus x plus k का एक शून्य तीन हो तो के का मान होगा, यानी कि एक शून्य तीन एक्स के जगह तीन बैठा देना है दोस्तों। इसको हल करने के बाद आपका आंसर बी निकल जाएगा माइनस इक्कीस। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं छियासठ नंबर का। छियासठ नंबर का क्वेश्चन है, यदि बहुपद पी एक्स बराबर चार एक्स क्यूब माइनस पाँच x square plus three x plus सात के शून्य अल्फा कोमा बीटा और गामा हो तो alpha into beta into gamma का मान होगा, तो इसका आंसर आपको ए हो जाएगा माइनस सात बटे चार। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों सड़सठ नंबर का। सड़सठ नंबर का क्वेश्चन है, समीकरण निकाल two x plus three y बराबर seven comma six x plus five y बराबर ग्यारह के कितने हल होंगे, तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा अद्वितीय हल। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं अड़सठ नंबर का। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, यदि रेखिक समीकरणों का युग्म असंगत है तो उनके आलेख होंगे, तो इसका आंसर आपको ए हो जाएगा समांतर रेखाएं। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं उनहत्तर नंबर का। उनहत्तर नंबर का सवाल है, रेखिक समीकरण युग एक्स माइनस टू वाई बराबर जीरो एवं three x plus four y बराबर बीस का हल है। इसका आंसर आपको दोस्तों ए हो जाएगा एक्स बराबर चार और वाई बराबर दो। विलोपन विधि या किसी भी विधि से हल कर लेना है आपको। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं सत्तर नंबर का। सत्तर नंबर का क्वेश्चन है, यदि पैंसठ तथा एक सौ सत्रह का नौ सौ पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह के रूप में है तो एम का मान होगा। दोस्तों इसका आंसर आपको बी हो जाएगा दो, ठीक, हल करने के बाद दो निकलता है। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों इकहत्तर नंबर का। इकहत्तर का यदि द्विघात समीकरण two x square plus a x plus six बराबर जीरो का एक मूल दो हो तो ए का मान निकालना है दोस्तों। एक्स की जगह आपको जो मूल एक दिया है दो रख देना है। उसके बाद दोस्तों हल करने के बाद आपका आंसर बी आ जाएगा माइनस सात। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों बहत्तर नंबर का।
बहत्तर नंबर का सवाल है, यदि समीकरण x square plus two into k plus two x plus nine के बराबर जीरो के मूल वास्तविक और बराबर हो तो के का मान होगा। दोस्तों इसको हल करने के बाद आपका आंसर ए हो जाएगा एक या चार। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों, तिहत्तर नंबर का। तिहत्तर का सवाल है दोस्तों, समीकरण x square minus two x plus one बराबर वन के मूल निम्नलिखित में से कौन होंगे? तो इसका आंसर दोस्तों आपको डी हो जाएगा जीरो कॉमा दो। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों, चौहत्तर नंबर का। चौहत्तर का x square plus p x plus q बराबर जीरो को पूर्ण वर्ग होने के लिए क्यू का मान निम्नलिखित में से कौन होगा? तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा जीरो। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं पचहत्तर नंबर का। पचहत्तर का है दोस्तों समांतर श्रेणी पॉइंट आठ कोमा दो पॉइंट एक कोमा दो पॉइंट चार कोमा दो पॉइंट सात डॉट डॉट का सार्व अंतर है। दोस्तों सार्व अंतर निकालना है। सार्व अंतर कैसे निकालते हैं? दूसरा पद में से पहला पद घटा देते हैं, यानी कि पचहत्तर का आंसर बी हो जाएगा, जीरो पॉइंट तीन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों छिहत्तर नंबर का। छिहत्तर का क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि two x plus three comma five x plus one comma six x plus three समांतर श्रेणी हो तो एक्स का मान होगा। दोस्तों इसका आंसर ए हो जाएगा दो। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों सतहत्तर नंबर का। सतहत्तर का समांतर श्रेणी एक सौ सत्रह कोमा एक सौ चार कोमा इक्यानवे कोमा अठहत्तर कोमा डॉट डॉट का आठवां पद है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी निकल जाएगा छब्बीस। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों अठहत्तर नंबर का। अठहत्तर का क्वेश्चन है, यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद टू एन प्लस वन है तो इसके प्रथम तीन पदों का योग होगा। तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा पंद्रह। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों उनासी नंबर का क्वेश्चन है, यदि बिंदुओं ए माइनस छः कोमा पाँच एवं बी माइनस दो कोमा तीन को मिलाने वाली रेखा खंड का मध्य बिंदु पी ए बटे दो कोमा चार है तो ए का मान होगा। दोस्तों इसका आंसर ए निकल जाएगा माइनस आठ। चलिए नेक्स्ट सवाल दोस्तों अस्सी नंबर का क्वेश्चन है कि यदि ए माइनस वन कोमा चार बी पाँच कोमा दो और सी माइनस चार कोमा पंद्रह माइनस पंद्रह किसी त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष है तो इसका केंद्रक होगा। तो दोस्तों इसका आंसर आपको ए हो जाएगा जीरो कोमा माइनस तीन। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों इक्यासी नंबर का क्वेश्चन है कि एक्स अक्ष बिंदुओं ए दो कोमा माइनस तीन एवं बी पाँच कोमा छः को मिलाने वाली रेखा खंड को किस अनुपात में अंतः विभाजित करता है? तो इसका आंसर दोस्तों आपको डी हो जाएगा इनमें से कोई, यानी कि जो हल करके निकाले तो दोस्तों ऑप्शन ही नहीं है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। बिरासी का है त्रिभुज एबीसी में रेखाखंड P Q comma B C के समांतर इस प्रकार है कि ए पी बराबर एक्स और बी पी पी बी बराबर चार सी एम, ए क्यू बराबर चौदह सी एम, क्यू सी बराबर सात सी एम, तो एक्स का मान होगा, इसका आंसर ए हो जाएगा आठ सी एम। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं तिरासी नंबर का। तिरासी का है दोस्तों, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात पच्चीस अनुपात उनचास है तो उसकी संगत मध्यिकाओं का अनुपात होगा। इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा पाँच अनुपात सात। करना क्या है दोस्तों, पाँच जो दिया, पच्चीस जो दिया है इसका रूट अनुपात और रूट अंदर उनचास कर देना है। पच्चीस का पाँच निकलेगा और उनचास का सात निकलेगा। ठीक, अगर क्षेत्रफल दिया है, संगत भुजा निकालना हो, माध्यिका निकालना, जो भी करना है रूट कर देना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं चौरासी नंबर का। चौरासी का है, यदि त्रिभुज ए बी सी में ए बराबर चार सी एम, बी बराबर पाँच सी एम और सी बराबर तीन सी एम तो एंगल बी बराबर, तो दोस्तों इसका आंसर आपको बी हो जाएगा नब्बे डिग्री। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं पचासी नंबर का। पचासी का दोस्तों, किसी बाह्यतम बिंदु से वृत्त के एक बिंदु पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा दो। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं छियासी नंबर का। छियासी का है बिंदु पी से पी टी कोमा ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखा यदि ओ टी बराबर छः सी एम एवं ओ पी बराबर दस सी एम तो स्पर्श रेखा पी टी की लंबाई होगी, तो इसका आंसर आपको ए हो जाएगा आठ सी एम। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं सतासी नंबर क्वेश्चन, यदि वृत्त की दो त्रिज्याओं के बीच का कोण 130 डिग्री है तो उन दोनों त्रिज्याओं के छोर पर की स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण होगा, तो इसका आंसर दोस्तों आपको ए हो जाएगा पैंसठ डिग्री। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों अट्ठासी नंबर का। अट्ठासी का है, निम्नलिखित में किसका मान वन बटे रूट टू के बराबर है, इसका आंसर बी हो जाएगा कोस पैंतालीस। कोस पैंतालीस और साइन पैंतालीस का मान एक बटे रूट दो होता है, लेकिन ऑप्शन कोस पैंतालीस था तो इसी को टिक मारना पड़ेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं नवासी का है दोस्तों, साइन स्क्वायर नब्बे डिग्री माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, दोनों का मान रखने के बाद दोस्तों इसका आंसर आपको बी आ जाएगा जीरो, क्योंकि साइन नब्बे का मान वन होता है, वन का स्क्वायर वन, टेन पैंतालीस का भी मान वन होता है, वन का स्क्वायर वन वन जीरो हो जाएगा। ठीक, चलिए दोस्तों नब्बे नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। नब्बे का है दोस्तों, यदि थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री तो tan square theta plus cos square theta का मान होगा। दोस्तों यहाँ पैंतालीस थीटा की जगह पैंतालीस रख देना है, उसके बाद जो जो मान होता है दोस्तों रख देना है, इसका आंसर सी निकल जाएगा तीन। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं इक्यानवे नंबर का। इक्यानवे का है दोस्तों, साइन तीस डिग्री प्लस कोस साठ डिग्री का मान होगा, तो दोस्तों इसका आपको आंसर सी निकलेगा वन, क्योंकि साइन तीस का मान वन बटे दो होता है प्लस कोस साठ का भी मान एक बटे दो होता है, दो दो का लघुत्तम दो, वन वन टू कट जाएगा, निकल जाएगा वन। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों बिरानवे का। बिरानवे का है, यदि sec square theta into one plus sine theta into one minus sine theta बराबर के, तो के का मान होगा। तो दोस्तों इसका आंसर आपको बी निकल जाएगा वन। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं तिरानवे नंबर का। तिरानवे का है, एक वृत्त की त्रिज्या छः सी एम है तथा केंद्र ओ है। एक त्रिज्यखंड ए ओ बी इस प्रकार है कि एंगल ए ओ बी बराबर तीस डिग्री तो लघु चाप ए बी की लंबाई है। इसका आंसर आपको ए निकल जाएगा पाँच सी एम। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं चौरानवे नंबर का। चौरानवे का है, एक अर्धवृत्ताकार खेत का क्षेत्रफल क्या होगा यदि व्यास चौबीस सी एम हो, तो इसका आंसर आपको बी निकल जाएगा बहत्तर पाँच सी एम स्क्वायर। ठीक, चलिए दोस्तों इस वीडियो में आप सिर्फ को आंसर बता रहे हैं। पंचानवे नंबर का क्वेश्चन है कि यदि किसी गोले की त्रिज्या आधी कर दी जाती है तो मूल गोला एवं नए गोला का आयतन अनुपात होगा, तो इसका आंसर दोस्तों आपको बी हो जाएगा आठ अनुपात एक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं छियानवे नंबर का। छियानवे का दोस्तों एक शंकु की पूर्ण सतह का क्षेत्रफल अठारह मीटर स्क्वायर है और उसकी तिर्यक ऊंचाई शंकु के आधार की त्रिज्या की दोगुनी है तो शंकु का आधार का क्षेत्रफल होगा। तो इसका आंसर हल करने के बाद दोस्तों ए आ जाएगा छः मीटर स्क्वायर। अगर इसका पूरा सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा दोस्तों। चलिए संतानवे नंबर का क्वेश्चन है, एक घनाभ के तीन संलग्न फलकों का क्षेत्रफल क्रमशः x square comma Y square एवं जेड स्क्वायर है तो घनाभ का आयतन होगा। तो दोस्तों इसका आंसर आपको डी हो जाएगा एक्स वाई जेड। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों अंठानवे का। अंठानवे का है दोस्तों दो कोमा सात कोमा चार कोमा नौ कोमा पाँच कोमा छः कोमा एक का माध्यिका होगा। माध्यिका निकालने के लिए हम क्या बताएं दोस्तों, सबको बढ़ते क्रम में लिखना है, एक उसके बाद दो उसके बाद चार फिर पाँच फिर छः फिर सात फिर नौ। इसमें दोस्तों तीन गो इधर तीन गो इधर, जो बीच में बचेगा वही माध्यिका होता है। पाँच बचा तो यानी कि सी आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं निन्यानवे का है कि इतना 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 का बहुलक है, तो बहुलक निकालने के लिए हम क्या बताए थे, जो बार बार रिपीटेड अंक होगा वही होता है दोस्तों बहुलक। तो इसमें बार बार देखिए कौन सा अंक लिखा गया है, तो इसमें दोस्तों सी लिखा गया है, यानी कि चार जो है बार बार लिखा गया है, देख लीजिए चार आंसर हो जाएगा। चलिए लास्ट सवाल है दोस्तों एक सौ नंबर का कि अच्छी तरह से फेंटी गई ताश के बावन पत्तों की एक गड्डी से एक पत्ता यादृच्छिक निकाला जाता है तो उसके बेगम होने की प्रायिकता क्या होगी। तो दोस्तों इसका आंसर ये हो जाएगा एक बटे तेरह, क्योंकि दोस्तों देखिए बावन पत्ता होता है ठीक, लेकिन बेगम जो है चार होता है। तो दोस्तों चार बटे टोटल पत्ता कितना है बावन, कट जाएगा चार एक चार तेरह चौके बावन, यानी कि एक बटे तेरह निकला। दोस्तों अगर आपको पूरा सोल्यूशन चाहिए इसका तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए।